जी का सवाल है गुरुग्राम से, जहाँ पर उन्होंने सवाल भेजा है, ढाई सौ शेयर के पोर्टफोलियो में है पच्चीस सौ चालीस रुपये के भाव पे, वो जानना चाहते हैं कि आ, क्या करें। नज़रिया उनका थोड़ा छोटी अवधि का है। अविनाश जी क्या राय होगी रिलायंस पे? नज़रिया ये छोटी अवधि का रख रहे हैं, क्या नज़रिया ये बदले क्या शेयर पे?
नहीं, मुझे लग रहा है कि देखिए नजरिया अगर इनका कम से कम तीन छः महीने का है तो डेफिनेटली मुझे लग रहा है इनको होल्ड करना चाहिए। हालांकि इन्होंने थोड़े से ऊपरी लेवल पे ये शेयर खरीदा है, लेकिन जहाँ पे नियर टर्म का ट्रिगर बनता है वो बेसिकली जियो फाइनेंशियल सर्विसेज का लिस्टिंग का है, जो पॉसिबली, अ, सितंबर एंड में होना चाहिए। और तभी, अ, मेरे ख्याल से रिलायंस में भी थोड़ा बहुत, अ, you know, अ, वैल्यू अपसाइड आने की उम्मीद रहेगी। प्लस अगर हम इनके रिटेल बिजनेस को देखें, टेलीकॉम बिजनेस को देखें तो नंबर्स लगातार अच्छे आ रहे हैं। तो मेरे ख्याल से देखिए तीन से छह महीने का अगर ये अवधि रखते हैं तो सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ पचास का एक नियर टर्म का टारगेट बन सकता है। लॉन्गर टर्म में तो और भी पैसा बनेगा, बट Short Term हो तो मैं समझता हूँ कि कम से कम तीन से छह महीने का टाइम फ्रेम रखिए, क्योंकि तभी आपको एक अच्छा रिस्क रिवॉर्ड मिलेगा। एकदम Short Term में शायद कोई बड़ा ट्रिगर ना आए।
तक होल्ड करने की सलाह दे देते हैं इनको ललित जी, ललित जी को अविनाश सर।
बिल्कुल लॉस में ना बुक करें और थोड़ा इंतजार करें। मुझे लग रहा है अच्छी खबर आएगी तो डेफिनेटली स्टॉक में अच्छी तेजी बनेगी।
तो सीधे तौर पर ललित जी आपके राय ये है कि जल्दीबाजी मत कीजिए, थोड़ा शेयर जो है होल्ड कीजिए। तीन से छः महीने के हिसाब से सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ पचास तक का भाव देखने को मिल सकता है शेयर में। नीरज का सवाल है गया से पावर ग्रिड के बारे में जानना चाहते हैं, सात सौ शेयर इनके पोर्टफोलियो में दो सौ बावन रुपये के भाव पे। पावर ग्रिड में भी हमने देखा कि अच्छी रैली देखने को मिली। अब पिछले कुछ सत्रों से देखिए कि पावर शेयरों में तेजी के बाद जो है कहीं ना कहीं मुनाफा वसूली का दबाव दिख रहा है। नितिलेश, पावर ग्रिड पे क्या राय होगी आपकी?